हाय एवरीवन, आज का टॉपिक high availability है। इस video में हम लोग high availability के बारे में जानेंगे और कॉन्सेप्ट समझेंगे, वर्किंग जानेंगे और साथ ही साथ हम लोग ये भी जानेंगे कि हम अपने नेटवर्क को कैसे रिडंडेंट बना सकते हैं, कैसे रिडंडेंसी स्टैब्लिश कर सकते हैं और साथ ही साथ हम कैसे सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर से बच सकते हैं। तो चलिए let's get started. High availability that means H A, ठीक है। अब इस डिज़ाइन में समझिए Firewall 1 एंड Firewall 2, ठीक है। यहाँ पर high availability का मतलब यही है कि ये दोनों Firewall आपस में आ, एक हाई अवेलेबल नेटवर्क तैयार करेंगे। That means ये दोनों Firewall आपस में कनेक्ट होंगे और ये दोनों Firewall एक ग्रुप में रख दिए जाएंगे जिसका कोई भी आईडी हो सकती है। ग्रुप कोई ग्रुप में रख देते हैं, ग्रुप की आईडी 1 है, ठीक है। और ये दोनों आपस में एक पेयर तैयार करेंगे जिससे कि इन दोनों की जो कॉन्फ़िगरेशन होंगी वो सिंक्रोनाइज्ड होंगी। कॉन्फ़िगरेशन सेम होने की वजह से क्या होगा, सपोज़ ये Firewall डाउन होता है तो हमारा ट्रैफिक इस Firewall के थ्रू बाहर को जा सके, ठीक है। इससे हमें क्या फ़ायदा होगा कि हम single point of failure, single point of failure से बचेंगे, ठीक है। और हमारा नेटवर्क रिडंडेंट हो जाएगा। That means हमारे नेटवर्क में रिडंडेंसी स्टैब्लिश हो जाएगी, ठीक है, रिडंडेंसी स्टैब्लिश हो जाएगी। और अगर कोई फेलियर होता है तो फेल ओवर ईजिली हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक high availability की डेफिनेशन है। High availability के का आप समझ सकते हैं, इसे ही high availability कहते हैं। High availability को अगर हम सामान्य भाषा में समझें तो high availability मतलब ये है कि दो फायरवॉल्स जो हैं आपस में कनेक्ट होके, है ना, वो एक रिडंडेंट नेटवर्क तैयार करेंगे जिससे कि कभी भी कोई भी फेलियर होता है तो आ, किसी एक Firewall, कोई Firewall डाउन होता है या कोई इंटरफेस डाउन होती है इस Firewall की, तो ट्रैफिक हमारा इम्पैक्ट ना हो, इंटरनल यूज़र का जो ट्रैफिक इम्पैक्ट ना हो और ट्रैफिक वो दूसरे रास्ते के होते जा सके बाहर की ओर, ठीक है। समझते हैं कि कौन से ऑप्शंस होते हैं और कौन से मोड्स होते हैं। ऑप्शंस कह लीजिए या मोड्स कह लीजिए, high availability के कौन से मोड्स होते हैं। पहला मोड होता है एक्टिव पैसिव और दूसरा मोड होता है एक्टिव एक्टिव, ठीक है। हम लोग इस video में एक्टिव पैसिव कॉन्फ़िगर करेंगे इन दोनों Firewall पे, एक्टिव एक्टिव नहीं करेंगे, ठीक है। <clears throat> पहले हम लोग एक्टिव पैसिव समझते हैं होता क्या है। अब इन ये दोनों Firewall हैं, इन दोनों Firewall के बीच में high availability स्टैब्लिश करना है। तो Firewall 1 जो है मेरा प्राइमरी Firewall हमने ले लिया है, Firewall 2 सेकेंडरी Firewall ले लिया है, ठीक है। मतलब प्राइमरी मतलब ये, अब ये Firewall हमारा मेन है, इसको मेन समझिए। सेकेंडरी मतलब ये ये स्टैंड बाई पे रहेगा। तो high availability केस में, एक्टिव पैसिव की केस में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हम Firewall 1 को एक्टिव Firewall मानेंगे, Firewall 2 को हम पैसिव Firewall बनाएंगे, ठीक है। अब एक्टिव मतलब ये है कि ट्रैफिक हमेशा इसी Firewall के थ्रू बाहर जाएगा इंटरनल यूज़र्स का।
और पैसिव मतलब यह है कि स्टैंड बाई पे रहेगा, स्टैंड बाई तब तक रहेगा जब तक कोई भी फेल ओवर, फेलियर या कोई भी इशू यहाँ पर नेटवर्क में नहीं होता, या Firewall यहाँ अगर वन डाउन हो जाता है तभी Firewall टू का रास्ते से बाहर निकलेगा इंटरनल ट्रैफिक, ठीक है। तो आ, कैसे हम किसी Firewall को एक्टिव बनाते हैं, उसके लिए सबसे पहले हम प्रायोरिटी सेट करते हैं, ठीक है। So lower number of priority जिसकी होगी, लोअर नंबर ऑफ प्रायोरिटी, ठीक है, लोअर नंबर ऑफ प्रायोरिटी जिसकी होगी वो uh, वो Firewall बेस्ट माना जाएगा, मतलब वो एक्टिव माना जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम Firewall वन को uh, अगर हम प्रायोरिटी दे दें यहाँ पर Firewall वन को ट्वेंटी फाइव और Firewall टू को प्रायोरिटी दे दें हंड्रेड, ठीक है, तो Firewall वन जो होगा वो एक्टिव Firewall हो जाएगा और Firewall टू जो है यहाँ पर वो पैसिव Firewall हो जाएगा, क्योंकि प्रायोरिटी नंबर जो है इसका हाई है। जिसका प्रायोरिटी नंबर कम होगा, मतलब लोअर नंबर ऑफ प्रायोरिटी है, वो Firewall एक्टिव Firewall माना जाएगा। चलिए ये बात तो हम समझ में आ गई भाई प्रायोरिटी। अब एक सिचुएशन ऐसी आती है, यहाँ पर सब मैंने ज़रा मिटा देता हूँ। अब एक सिचुएशन ऐसी आती है कि मान लीजिए ये एक्टिव Firewall है और ये पैसिव Firewall है, ठीक है। एक सिचुएशन ऐसी आती है ये Firewall डाउन हो जाता है, Firewall वन डाउन हो जाता है। अब ट्रैफिक जो है हमारा पैसिव Firewall से मूव होगा और ये पैसिव Firewall जो है कन्वर्ट हो जाएगा एक्टिव को, और ये तो डाउन हो गया है, ठीक है। तो अब क्या होगा, मान लो थोड़ी देर के बाद ये Firewall अप आ जाता है, Firewall वन आ जाता है अप, ठीक है, ये अप आ जाता है। अब इस केस में क्या होगा, जो हमारी प्रायोरिटी जो पैसिव Firewall जो था जो चल रहा है यहाँ पर एक्टिव है, इसकी प्रायोरिटी हमने हंड्रेड ली थी और यहाँ प्रायोरिटी जो एक्टिव जो था हमारा प्राइमरी Firewall, इसकी प्रायोरिटी ट्वेंटी फाइव थी। तो, तो इस केस में हमारा ट्रैफिक अभी भी पैसिव Firewall से ही जाएगा, एक्टिव से नहीं जाएगा, जब तक कि हम यहाँ पर प्रीएम्पशन इनेबल नहीं कर देते। प्रीएम्पशन एक ऐसा फीचर है, हम दोनों Firewall प्रीएम्पशन इनेबल करेंगे। इससे क्या होगा कि सपोज़ हमारा प्राइमरी Firewall डाउन होता है और दोबारा अप आ जाता है, तो हमें मैनुअली उसको एक्टिव नहीं बनाना पड़ेगा, हमें ऑटोमेटिक जो है जब यहाँ से मालूम हो जाएगा, मैसेजेस जाएंगे, पास होंगे एक दूसरे Firewall, तो मालूम हो जाएगा कि भाई ये एक्टिव हो चुका है Firewall वन और ये इसका हेल्थ भी अच्छी हो गई है, तो भाई अब ये यहाँ पर आ, हम एक्टिव हो जाते हैं, ठीक है। तो भाई हम यहाँ पर पैसिव हो जाते हैं और इसको हम एक्टिव कर देते हैं, ठीक है। ये मतलब हुआ ऑटोमेटिकली ये Firewall, Firewall वन है, ये एक्टिव हो जाएगा, ये पैसिव हो जाएगा। तो ये प्रीएम्पशन का काम है, ठीक है।
प्रीएम्पशन को आप इस तरह समझिए कि भाई दो बंदे हैं ऑफिस में काम कर रहे हैं, एक सीनियर है एक जूनियर है। तो मान लो ये ये सीनियर है, ये जूनियर है, ठीक है। अब सीनियर बंदा जो है वो छुट्टी ले लेता है, मान लो तीन दिन की, तीन दिन की उसने छुट्टी ले ली और वो जूनियर जो बंदा है उसके ऊपर इसका सारा काम आ गया, ठीक है। सीनियर बंदा काम पूरा जो है वो जूनियर पे आ गया तीन दिन के लिए, ठीक है। अब तीन दिन के लिए ये हो गया हमारा जूनियर बंदा एक्टिव, ठीक है। अब जब ये दोबारा ऑफिस जाएगा, पहुंचेगा छुट्टी के तीन दिन के बाद, जो हमारा सीनियर था वो दोबारा एक्टिव हो जाएगा और फिर से ये जूनियर वो पैसिव हो जाएगा। बस इसी तरह से आप प्रीएम्पशन को समझ लीजिए, ठीक है ना। प्रीएम्पशन का काम भी यही है, जब तक कि हमारा एक्टिव Firewall या प्राइमरी Firewall जब तक कि अप नहीं आता तब तक कि हमारा जो सेकेंडरी Firewall है वो एक्टिव बना रहेगा। जैसे ही दूसरा Firewall अप आता है, प्राइमरी Firewall जैसे ही अप आता है, फे, फेलियर कंडीशन से बाहर आता है, वैसे ही वो अपना जो है कार्यभार संभाल लेगा, ठीक है ना। तो ये है प्रीएम्पशन का काम। अब हम लोग समझते हैं कौन सी लिंक्स होती हैं जो दो फायरवॉल्स के बीच बीच में आके कनेक्ट होती हैं। तो यहाँ पर दो लिंक्स आती हैं, H A one which is control control link, okay, H A two which is data link, right. अब कंट्रोल लिंक कौन से होते हैं? कंट्रोल लिंक मतलब ये है कि यहाँ पर एच ए वन जो है हमारा कंट्रोल लिंक में क्या होगा, कॉन्फ़िगरेशंस एक दूसरे Firewall में सिंक्रोनाइज होंगी, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशंस कॉन्फ़िगरेशन सिंक्ड सिंक्रोनाइज्ड, ठीक है। और कंट्रोल लिंक के ज़रिए ही हार्ट बीट्स एक दूसरे Firewall में पहुंचेंगी, ठीक है। हार्ट बीट्स मतलब ये समझ लीजिए कीप अलाइव मैसेजेस होते हैं और हेलो मैसेजेस कन्वे होंगे इस ही लिंक से, मतलब ये कंट्रोल लिंक से हेलो मैसेजेस और कीप अलाइव और कॉन्फ़िगरेशन, जितने भी कॉन्फ़िगरेशन है, जैसे नया कॉन्फ़िगरेशन होता है किसी एक Firewall पर, दूसरे Firewall पे ऑटोमेटिकली सिंक्रोनाइज हो जाएगा ये कंट्रोल लिंक के ज़रिए, ठीक है। और तुम्हारा आ, जो डेटा लिंक है, डेटा लिंक में जो है हमारी सेशन इंफॉर्मेशन होती है, या यूँ कहिए सिंक्रोनाइज जो सेशंस होंगे वो हमारे डेटा लिंक के ज़रिए होंगे, ठीक है। IPsec ऐसे से रिलेटेड जितने भी चेंजेस होंगे वो हमारा डेटा लिंक के ज़रिए होंगे, मतलब रिफ्लेक्ट होंगे दूसरे पे। तो ये सब, ये दो लिंक्स हैं जिसके ज़रिए हम लोग, इसके अलावा और भी लिंक्स आती हैं वो हम लोग अभी डिस्कस इसमें नहीं करेंगे क्योंकि और भी लिंक एच ए थ्री है, जैसे हमारा एच ए थ्री जो होता है वो एक्टिव एक्टिव में आ, ये यूज़ होती हैं एच ए थ्री। ये इसको एच ए थ्री को पैकेट फॉरवर्डिंग लिंक भी कहते हैं। ये एक्टिव एक्टिव में इसलिए होती हैं क्योंकि इसमें एसीमेट्रिक डेटा फ्लो होता है। एसीमेट्रिक डेटा फ्लो क्या होता है? एसीमेट्रिक डेटा फ्लो, ठीक है। That means asymmetric data flow, इसको ऐसे समझिए, एसीमेट्रिक डेटा फ्लो मतलब ये हुआ कि दोनों Firewall एक्टिव हैं, ठीक है, और इन दोनों Firewall पर डिफरेंट सेशंस है, अलग अलग सेशंस का डेटा फ्लो हो रहा है। दैट मीन्स यहाँ से अगर ट्रैफिक एक यूज़र का Firewall 2 से जा रहा है और इसका रिप्लाई ट्रैफिक जो आ रहा है वो Firewall 1 के ज़रिए आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर सेशन जो है डिफरेंट है, रिप्लाई ट्रैफिक इधर आ रहा है और सेंडिंग ट्रैफिक इधर से जा रहा है। तो ये एक सिमेट्रिक डेटा फ्लो कहलाता है और यहाँ पर हम लोग इसकी बात नहीं करेंगे, हम लोग सिर्फ एक्टिव पैसिव की बात करते हैं। तो चलिए हम लोग Firewall में कॉन्फ़िगरेशंस करते हैं।